Hello dear student, this is Naveen Jadon और हम बात कर रहे हैं B Sc 1st year inorganic chemistry atomic structure का लेक्चर नंबर 9 में आपका स्वागत है। ठीक है, पिछले लेक्चर में हमने बात की थी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के बारे में। ठीक है, मैंने अच्छे से आपको डिटेल में बताया था, उससे पहले मैंने सारे रूल आपको बताए थे। इस लेक्चर में मैं एक आपको स्पेशली लेक्चर्स पे रिकॉर्ड कर रहा हूं कि अर्धपूरित और पूर्णपूरित कक्षकों का विन्यास क्या है, स्टेबल क्यों होता है, हाफ फील्ड और फुल फील्ड ऑर्बिटल का जो जो कॉन्फ़िगरेशन है वो हाईली स्टेबल क्यों होता है, क्या उसका रीजन है कि जो अर्धपूरित विन्यास होते हैं हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन वो हाईली स्टेबल होते हैं। ठीक है, तो उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। मैं आपको बताता हूं ऐसा क्यों होता है। देखो, सबसे पहले ये जो stability of half filled and full filled orbital, exam में आपसे नहीं पूछा जा रहा कहीं ऐसे, लेकिन आपको पता होना चाहिए एग्जैक्ट रीजन क्या है इस चीज का कि जो अर्धपूरित हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है, जैसे डी में डी में अधिकतम टेन इलेक्ट्रॉन आते हैं तो डी का जो फाइव होता है वो स्टेबल होता है डी फोर की तुलना में, क्योंकि ये कैसा है, हाफ फील्ड है। तो ये हाईली स्टेबल क्यों होते हैं इसके बारे में आपको मैं बताने वाला हूं। इसकी रिक्वायरमेंट सबसे पहले कहां पड़ी है देखो, सबसे पहले ये किस पे लागू होता है वैसे, डी और F orbital, D of F orbital के लिए ये काम आया, के लिए के लिए इसकी रिक्वायरमेंट कहां पड़ेगी, जब हमने क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखा 24, तो देखा गया इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिख सकते हैं क्रोमियम का, अगर डायरेक्ट लिखे तो डायरेक्ट लिख सकते हैं, कैसे कि आर्गन, पिछला लेक्चर अच्छे से देख के आए, आराम से लिख दोगे आर्गन 18 ऐसे लिखोगे। इससे पहले जो नोबल गैस आती है कौन आती है, आर्गन, कितना नंबर की अक्रिय गैस 18, अगर मैं अक्रिय गैसों में नंबर दूं नोबल गैस इसमें तो हीलियम नियॉन आर्गन, तो इसका मतलब कितने आवर्त खत्म हो गए तीन, तो जो एस आएगा वो क्या आएगा फोर एस, और डी क्या आएगा थ्री डी, यही आएगा। अगर मैं इसमें इलेक्ट्रॉन भरूंगा तो एन प्लस एल की वैल्यू जिसमें कम आएगी वो भरूंगा, क्योंकि मुझे पता है कि जो एस आता है वो तो जितना आवर्त चालू हो रहा है तो तीन अक्रिय गैस खत्म हो गई, तो वो मैं बता चुका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास में, तो एक जो आवर्त चालू हो रहा है और D N minus one D तो थ्री डी, जितने नंबर की अक्रिय गैस है वो मान लो तीन नंबर की हीलियम नियॉन आर्गन, तो डी वही आता है। पहले इलेक्ट्रॉन किसमें भरेंगे, इसमें फोर एस टू, क्योंकि इसके लिए एन प्लस एल की वैल्यू कम आएगी ना, फोर प्लस जीरो, इसके लिए थ्री प्लस टू आएगी एन प्लस एल की, तो जिसमें एन प्लस एल की वैल्यू कम आएगी उसमें पहले भरेंगे अठारह, तो इसमें भर गया आर्गन में, और इसमें कितने भर देंगे आप लोग छह, क्योंकि कितने भरने हैं चौबीस। इसका विन्यास क्या होना चाहिए अठारह दो बीस और चार चौबीस, लेकिन ये नहीं होता है, इसका क्या होता है four S one three D five, ये होता है इसका कॉन्फ़िगरेशन। क्यों? क्योंकि यहां डी के पास कैसा कॉन्फ़िगरेशन आ गया, हाफ फील्ड, कैसा कॉन्फ़िगरेशन आ गया, हाफ फील्ड। और हाफ फील्ड कॉन्फ़िगरेशन कैसे होते हैं, हाईली हाईली स्टेबल होते हैं हाफ फील्ड और फुल फील्ड, इसीलिए ये इसका एग्जैक्ट नहीं है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इसका ये एकदम सही होता है। तो ऐसा क्यों हो रहा है वो इसके बारे में बताऊंगा कि भाई डी फोर की तुलना में डी फाइव हाफ फील्ड क्यों, क्योंकि डी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, डी में अगर मैं मैक्सिमम इलेक्ट्रॉन्स की बात करूं, अधिकतम इलेक्ट्रॉन्स कितने आते हैं टेन, तो उसका हाफ कितना होगा फाइव, तो उसका बोलेंगे हाफ फील्ड विन्यास है। ठीक है, इसकी एक एग्जाम्पल और था इसका, इसका कॉपर का हमने जब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखा एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन, ठीक है, तो देखा आर्गन इससे पहले आती है, वही इससे पहले जो नोबल गैस आती है अठारह, वही फोर एस आएगा और क्या आएगा, थ्री डी, वही आएगा। तो अठारह, अठारह और दो बीस और नौ उनतीस, क्योंकि कितना इलेक्ट्रॉन इसका कितना परमाणु क्रमांक एटॉमिक नंबर है उनतीस, तो ये बढ़ते four S two three D nine. लेकिन इसका ये नहीं होता, इसका क्या होता है four S one three D ten होता है। क्यों? क्योंकि मुझे पता है कि डी का यहाँ कैसा विन्यास आ गया, फुल फील्ड, पूर्ण पूरित विन्यास आ गया, क्योंकि डी में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, कितने आते हैं अधिकतम दस आते हैं, इसलिए पूर्ण पूरित विन्यास। और ये क्या होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं, ठीक है। तो ये हाईली स्टेबल क्यों होते हैं, तो ये गलत है, इसका ये एग्जैक्ट आंसर है। तो इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, इसकी रिक्वायरमेंट कहां पड़ी, ये किस पे लागू होता है, हाफ फील्ड और फुल फील्ड का। डी और एफ ऑर्बिटल के लिए यहाँ ऐसा आया कि भाई जब आपने प्रैक्टिकली वास्तव में क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखा तो देखा गया कि ये डी फाइव शो कर रहा था ये वाला। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि D five half filled configuration है। Half filled in the sense कि डी में अधिकतम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं दस, तो दस, दस का आधा कितना होगा पांच, इसीलिए ये इसमें चेंज हो जाता है। एस का एक इलेक्ट्रॉन किसमें आ जाता है, डी में आ जाता है। इसी प्रकार जब हम कॉपर का लिख रहे थे तो four S two three D nine होना चाहिए था नियम से तो, लेकिन नहीं, नियम यहाँ फेल हो गया क्योंकि डी में जब एक इलेक्ट्रॉन आ जाएगा तो कैसा आ जाएगा, डी टेन हो जाएगा, ठीक है। आप बोलेंगे सर यहाँ एस भी तो हाफ फील्ड हो गया, मैंने क्या बोला, फुल फील्ड का और हाफ फील्ड का जो कॉन्फ़िगरेशन है या जो ये रूल है किस पे लागू होता है, डी और एफ है, इसीलिए ये फर्क नहीं पड़ता कि एस भैया फुल फील्ड था हाफ फील्ड रह गया, ठीक है। इसको स्टेबल करने के लिए इसने एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर दिया, डी को दे दिया। तो ये कॉन्फ़िगरेशन कॉपर की सही होती है, जो कि कैसा विन्यास है, एक फुल फील्ड, क्योंकि डी में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन आते हैं, दस इलेक्ट्रॉन आते हैं, ठीक है। तो ये हाईली स्टेबल क्यों होते हैं वो आपको मैं वो बताना चाह रहा हूं। आप इसे चाहें तो इन एग्जाम्पल को लिख लो, फिर मैं इसका रीजन बताता हूं आपको अच्छे से, लिख लो चाहो तो। देखो इसका रीजन बताता हूं मैं, ठीक है, इनको तो लिख लो आप समझ। ऐसा क्यों हुआ कि डी फाइव डी फोर की तुलना में ज्यादा स्टेबल हो गया, डी नाइन की तुलना में डी टेन ज्यादा स्टेबल हो गया, तभी तो ऐसा हुआ कॉपर में और क्रोमियम में। तो इसका रीजन बताता हूं, इसके दो रीजन है, क्या है देखो, एक एनर्जी, एक तो रीजन क्या है, रीजन नंबर वन, एक टर्म आती है एक्सचेंज एनर्जी, अगर हिंदी में बोले तो विनिमय ऊर्जा, एक्सचेंज एनर्जी, एक्सचेंज एनर्जी, जिनके लिए एक्सचेंज एनर्जी का मान ज्यादा होता है, जिन कॉन्फ़िगरेशन के लिए मैं बताऊंगा क्या होती है एक्सचेंज एनर्जी, विनिमय ऊर्जा का मान ज्यादा होता है, वो कॉन्फ़िगरेशन कैसे होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं, ठीक है। जिनके लिए ये मान ज्यादा होगा वो विन्यास या वो कॉन्फ़िगरेशन हाईली क्या होते हैं, स्टेबल होते हैं। एक तो ये रीजन है। ये रीजन क्या है देखो, जैसे मैं कंपेयर करता कि डी फोर और डी फाइव, इसको निकालने का एक फॉर्मूला होता है एक्सचेंज एनर्जी का, एक्सचेंज एनर्जी का निकालने का एक फॉर्मूला होता है N N minus one by two, ठीक है, डायरेक्ट भी बता दूंगा, लेकिन एक फॉर्मूला होता है एक्सचेंज एनर्जी का, जिनके लिए एक्सचेंज एनर्जी की वैल्यू ज्यादा होती है वो कॉन्फ़िगरेशन ज्यादा स्टेबल होते हैं। इसका मतलब डी फाइव ज्यादा स्टेबल इसीलिए हुआ उसके लिए एक्सचेंज एनर्जी या विनिमय ऊर्जा का मान ज्यादा आया, तो वो आया कैसे? आप डी फोर को लिखते तो कैसे लिखते, डी में कितने ऑर्बिटल होते हैं, पांच, ऐसे ही एक दो तीन चार। हुंड का नियम क्या कहता है कि पहले एक एक इलेक्ट्रॉन भरते हैं, तो आप ऐसे ही भरते, ठीक है। डी फाइव को आप कैसे लिखते, ऐसे ही लिखते, एक दो तीन चार, तो कितने भरते? पांच, पहले एक एक भरते सब में, तो ऐसे ही भर देते हैं आप पांच, ठीक है। यहाँ जो एन है, एन वो मैं बोलूं कि समान चक्रण वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या या अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है, क्या बोलेंगे? समान चक्रण वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या या अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या, ठीक है, समान चक्रण वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या, समान चक्रण वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या, यहां पर एन होती है एक्सचेंज एनर्जी के निकालने के लिए। अगर मैं डी फोर के लिए एक्सचेंज एनर्जी का मान निकालता, ई एक्स का मान निकालता एक्सचेंज एनर्जी का, तो एन का मान कितना आता? चार। समान चक्रण वाले मतलब चार ही अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है, जो अलग एक, एक कक्षा में एक होता है उसका अयुग्मित बोलते हैं, ठीक है। तो चारों समान चक्रण वाले हैं, तो एन की वैल्यू कितनी आएगी? चार, और क्या चार माइनस वन बाई टू, इसको जब आप सॉल्व करोगे तो चार माइनस एक तीन, तीन जो बारह, बारह में जो तो इसकी कितनी आ जाएगी एक्सचेंज एनर्जी? छः आ जाएगी, ठीक है। ये नेगेटिव में होती है, ठीक है, रिलीज एनर्जी होती है इसीलिए, तो ये कितनी आएगी? सिक्स नेगेटिव आएगी। अगर मैं इसके लिए निकालता ये एक्सचेंज एनर्जी का मान डी फाइव के लिए, तो देखो समान चक्रण वाले कितने इलेक्ट्रॉन है यहाँ पर? पांच, तो एन का मान कितना आता? पांच, ठीक है, पांच माइनस वन बाई टू, तो पांच माइनस एक चार, पांच को बीस, बीस और कितनी आएगी? माइनस के दस आएगी। इसका मतलब अगर आपने देखा कि भाई किसके लिए ज्यादा आई एक्सचेंज एनर्जी, डी फोर के लिए ज्यादा आई या डी फाइव के लिए ज्यादा आई? किसके लिए ज्यादा आई? डी फाइव के लिए, इसीलिए D five is highly stable than D four. इसको एक तरीके से और हम लोग समझ सकते हैं, कैसे? ऐसे समझ सकते हैं। ये तो भाई एक फॉर्मूला हो गया, जैसे आपको इससे कोई पूछे कि एक्सचेंज एनर्जी निकालिए तो आप इसके लिए एक्सचेंज एनर्जी निकालेंगे माइनस एक साथ, यहाँ एक स्थिरांक और आता है ऐसे के, तो इसके साथ कभी कभार आप देखेंगे तो के लगा रहता है, ठीक है, वो कांस्टेंट राशि होती है, के लगा रहता है। इसके लिए जिसके लिए एक्सचेंज एनर्जी का मान ज्यादा आएगा नेगेटिव वाली, क्योंकि यही ज्यादा है क्योंकि रिलीज एनर्जी है, ठीक है, उत्सर्जित हो रही है तो नेगेटिव में होती है, इसके लिए ये ज्यादा आएगी नेगेटिव एनर्जी, वो कॉन्फ़िगरेशन ज्यादा स्टेबल होगा। इसको आप एक तरीके से और समझ सकते हैं, कैसे कि डी फोर है, डी फोर को आप कैसे लिख रहे थे, ये तो एक बिल्कुल सैद्धांतिक मान हो गया कि सर ने ऐसे बताया, ये तरीका होता है। एक तरीका और क्या है, डी फोर का आप कैसे लिखते, एक दो तीन चार, ऐसे लिखते, एक दो तीन चार, ये तरीका होता है। और डी फाइव को आप कैसे लिखते, ऐसे लिखते, ऐसे एक दो तीन चार, कैसे बढ़ते, एक दो तीन चार पांच, ठीक है। तो देखो ये देखो कि ये वाला इलेक्ट्रॉन अपने आगे कितने से एक्सचेंज हो सकता है, तीन से आगे, आगे की तरफ तीन से एक्सचेंज हो सकता है पहले वाला, ठीक है। दूसरे वाला आगे देखो इस तरफ राइट साइड कितने से एक्सचेंज हो सकता है, एक और एक दो से, और लास्ट वाला ये तीसरे नंबर वाला कितने से एक्सचेंज हो सकता है, एक से एक्सचेंज। अरे पहले वाला तो तीन से हो सकता है एक्सचेंज। एक्सचेंज एनर्जी का मानी है कि जब ये एक्सचेंज हो रहे हैं आपस में तो कोई ना कोई काम कर रहे हो, जब कोई चीज कार्य करती है तो एनर्जी क्या हो जाती है कम, क्योंकि एनर्जी क्या हो जाती है रिलीज, उत्सर्जित हो जाती है, ठीक है। और जिसकी एनर्जी उत्सर्जित हो जाती है उनकी स्थायित्व तो क्या हो जाता है, स्टेबिलिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, क्योंकि एनर्जी और स्टेबिलिटी एक दूसरे के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, ठीक है। तो ये पहले वाला तीन से हो रहा है, दूसरे वाला दो से हो रहा है, तीसरे वाला कितने से होगा, एक से, और चौथे वाला इस तरफ आगे एक भी से नहीं होगा, तो ये वैल्यू कितनी आएगी, छह आएगी। ये भी एक्सचेंज एनर्जी का मान, देखो ये छह ही तो आया। पहले वाला देखो कितने से हो रहा है, इसमें डी फाइव में चार से हो रहा है, चार से हो रहा है। दूसरे वाला आगे देखो कितना एक्सचेंज हो सकता है, तीन से अंतर परिवर्तित हो सकता है, तो किसका तीन से हो सकता है। तीसरे नंबर वाला आगे, आगे ही कितने से एक्सचेंज हो सकता है भाई, ये दो से एक्सचेंज हो सकता है। चौथे नंबर वाला कितने से एक्सचेंज हो सकता है आगे, इस राइट साइड, इस तरफ, इस तरफ अगर आप इस इधर से देखें तो इस राइट साइड कितने से हो सकता है, एक से हो सकता है। तो ये वैल्यू कितनी आएगी, टेन आई। इसका मतलब किसके लिए एक्सचेंज कौन ज्यादा हो पा रहे हैं, डी फोर वाले या डी फाइव वाले? डी फोर, डी फाइव वाले। अगर ये ज्यादा एक्सचेंज हो पा रहे हैं तो एनर्जी क्या कर रहे हैं, ज्यादा उत्सर्जित कर रहे हैं, क्योंकि काम कर रहे हैं। अरे सीधी सी बात है, आप एक ऐसे गेम नहीं खेलते क्या ऐसे पैर से उचका उचका के, तो उसमें पांच डिब्बे होते हैं। एक तो पांच डिब्बे में आप यहाँ खड़े हो जाओ पहले नंबर पे, और एक पांच डिब्बे में उसमें चार लोग खड़े हो जाओ। एक जैसे ये डी फाइव का मतलब पांच डिब्बे हैं, अपन खेलते नहीं क्या ऐसे पैरों से ऐसे लगा लगा के खेलते थे वो, उसको क्या बोलते हैं मुझे याद नहीं है अच्छे से। और एक में पांच डिब्बे हैं और चार ही लोग हैं। मैं एक तो पांच लोगों से एक्सचेंज होऊंगा और एक मैं चार लोगों से एक्सचेंज होऊंगा इस वाले में, तो मैं ज्यादा परेशान कहां होऊंगा, पांच के साथ एक्सचेंज होने में या चार के साथ? पांच के साथ। तो मैं जब ज्यादा एक्सचेंज होऊंगा तो मुझे, मुझे परेशानी ज्यादा होगी, तो मेरी ऊर्जा क्या हो जाएगी, कम, तो मैं परेशान हो जाऊंगा और मैं कैसा हो जाऊंगा, स्टेबल हो जाऊंगा। तो इसीलिए स्टेबल हो जाऊंगा तो कॉन्फ़िगरेशन कैसा हो जाएगा, स्थायी हो जाएगा। इसीलिए D five is more stable than D four, ठीक है। क्या रीजन बताया कि भाई इसके लिए एक्सचेंज एनर्जी का मान ज्यादा आता है डी फाइव के लिए डी फोर की तुलना में, ठीक है। आप ऐसे भी बता सकते हैं कि आप तो एक तो पांच लोगों के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं और एक आप चार लोगों के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं। तो पहले वाला क्योंकि यहाँ पांच है तो ज्यादा एनर्जी कहाँ लगेगी, परेशानी ज्यादा कहाँ होगी, फाइव में या फोर में? फाइव में। तो जब परेशानी ज्यादा होगी, मतलब ज्यादा परेशान होंगे तो एनर्जी उत्सर्जित कर देंगे, क्योंकि हैरान हो जाते हैं, तो हम कैसे थक के बैठ जाएंगे, क्योंकि पांच के साथ एक्सचेंज हुए तो थक के बैठ जाएंगे तो कैसे हो जाएंगे, स्टेबल हो जाएंगे। वही तो हम बात कर रहे हैं कि जो हाफ फील्ड विन्यास होता है डी का, वो कैसा होता है, हाईली हाईली स्टेबल होता है, ठीक है। तभी डी फोर कॉपर क्रोमियम में कैसे चेंज हो गया था, डी फोर डी फाइव में चेंज हो गया था, ठीक है। तो ये तरीका आप अच्छे से समझ सकते हैं। एक रीजन और इसका क्या है, आप चाहें तो इसको लिख सकते हैं समझने के लिए कि ये कैसे आया। एक तो ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। एक और इसका रीजन क्या है, जैसे कि डी टेन डी नाइन की तुलना में ज्यादा स्टेबल क्यों हुआ, फुल फील्ड क्यों हुआ डी नाइन की तुलना में, D ten is highly stable than D four, ठीक है। ये भी इसका भी रीजन हो सकता है। तो आप इसको चाहें तो लिख लें, फिर मैं और बता देता हूँ अच्छे से, एक बार चाहें तो आप लिख सकते हैं। लिखा क्या आपने, देखो एक इसको एक तरीके से और समझा सकता हूं मैं आपको। ये केवल समझना है आपको, रफ में कहीं लिखना है और आपको अगर कहीं नोट्स बनाने हैं, कोई प्रतियोगी परीक्षा आगे चल के देनी है तो आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एक्सचेंज एनर्जी निकाले हुए कि विनिमय ऊर्जा निकाली डी फोर के लिए, तो ये तरीका होता है। जिनके लिए विनिमय ऊर्जा ज्यादा आती है वो कॉन्फ़िगरेशन ज्यादा स्टेबल होते हैं, तभी D five is more stable than D four. मैंने एक वो गेम के हिसाब से भी समझाया, पांच लोगों के साथ एक्सचेंज हो रहे हैं तो ज्यादा परेशानी होगी, जब ज्यादा परेशानी होगी तो एनर्जी ज्यादा लगेगी, और जिसकी एनर्जी ज्यादा लगती है तो एनर्जी रिलीज हो जाती है, मतलब एनर्जी उत्सर्जित करते हैं अपन लोग काम में, तो कैसे हो जाते हैं, स्टेबल हो जाते हैं। और जहाँ स्टेबिलिटी ज्यादा वो कॉन्फ़िगरेशन ज्यादा स्टेबल, वो विन्यास कैसा ज्यादा स्थायी। एक और इसको मैं कैसे समझा सकता हूं आपको, देखो एक मैं किस तरीके से आपको समझा सकता हूं। ये चीजें कहीं मिलेंगी नहीं आपको Ajay Academy के अलावा, मेरा वादा है। देखो जैसे मैं एक तो मैंने डी फोर लिखा था और एक मैं लिख रहा हूं डी फाइव, एक रीजन और क्या हो सकता है और डी फाइव, एक दो तीन चार पांच ऑर्बिटल होते हैं, एक दो तीन चार। डी फोर का मतलब एक एक इलेक्ट्रॉन भरेंगे हुंड के नियम से, डी फाइव का मतलब एक एक भरेंगे तो पांच है तो पांच भर देंगे। अगर आप देखें तो जो डी फाइव में जो इलेक्ट्रॉन भरे हुए हैं वो सिमेट्रिक हैं क्या? सिमेट्रिक इन द सेंस समान रूप से भरे हुए हैं, जबकि इसमें समान रूप से नहीं है, एक खाली और चार क्या हुए हैं, भरे हुए हैं। जो सिमेट्रिक विन्यास होता है ना, एकदम सममित विन्यास होता है। सममित का मतलब जब सारी चीज एकदम एकदम सेम है, बिल्कुल सेम है, तो सममित जो चीज होती है वो हाईली स्टेबल होती है, ठीक है। वो कैसी होती है, स्थायी होती है। ये भी एक रीजन हो सकता है कि डी फाइव जो कॉन्फ़िगरेशन होता है वो सिमेट्रिक होता है। सिमेट्रिक का मतलब पांच और डी कक्षक समान रूप से भरे हैं, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन है, जबकि यहाँ पांच और डी कक्षक एक समान नहीं है, चार में इलेक्ट्रॉन और एक में नहीं है। तो ये एक सिमेट्रिक विन्यास होता है सममित, और सममित विन्यास असममित की तुलना में कैसे होते हैं, हाईली स्टेबल। सिमेट्रिक कहीं आ जाती है अगर सममिति, तो सममिति का मतलब समान रूप से कोई चीज है तो वो कैसे होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं। जैसे अपन ये तो अपन डी फोर डी फाइव में देखा, जैसे डी नाइन और डी टेन में देखते हैं हम लोग, देख तो आप क्या करते, डी नाइन और डी टेन को बनाते, तो डी नाइन को अपन कैसे लिखते, वही पांच ऑर्बिटल कि डी नाइन की तुलना में डी टेन ज्यादा स्टेबल होता है, तभी तो कॉपर में डी नाइन किसमें चेंज हो जाता है, डी टेन में। एस का एक इलेक्ट्रॉन कहाँ चला जाता है, डी में, ठीक है। तो four S one three D ten हो जाता है। तो क्यों, एक दो तीन चार। उसके बाद डी टेन में भी पांच ही डी ऑर्बिटल होंगे, लेकिन इलेक्ट्रॉन दस हैं, एक दो तीन चार, ठीक है। एक इलेक्ट्रॉन पहले एक एक भरेंगे हुंड के नियम से, पांच, उसके बाद क्या कराएंगे पेयरिंग, तो छः सात आठ और नौ। डी टेन में भी पहले एक एक भरेंगे, तरीका वही रखो हुंड के नियम से, उसके बाद पेयरिंग कराएंगे, ठीक है, युग्मन कराएंगे। तो अब आप देखोगे हम बोलते हैं कि D ten is highly stable than D nine. इसका रीजन है कि जो ये डी नाइन विन्यास है ये एसिमेट्रिक है। एसिमेट्रिक का मतलब ये असममित रूप से भरा हुआ है। असममित का मतलब समान रूप से नहीं भरे हुए हैं सारे कक्ष, भरे हैं क्या समान रूप से नहीं। देखो चार में तो दो दो इलेक्ट्रॉन, लेकिन एक में कैसा इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन। लेकिन अगर आप डी टेन की बात करें तो ये कॉन्फ़िगरेशन सिमेट्रिक है। सिमेट्रिक का मतलब सममित है। सममित का मतलब क्या है कि इसमें पांच और जो डी कक्षक है वो कैसे हैं, समान रूप से भरे हुए हैं। और जो सममित कॉन्फ़िगरेशन होता है ना वो ज्यादा स्टेबल होता है, ठीक है, हाईली स्टेबल होता है। जहां सममिति होती है, जहां चीज समान रूप से वितरित होती है। अरे किसी के घर में अगर पांच भाई हैं और उनमें अगर सारा जो धन है पिताजी का अगर वो समान रूप से बटेगा तो कोई लड़ाई दंगा नहीं होगी। लेकिन अगर असमान रूप से बटेगा, पांच अगर घर हैं असमान रूप से बटेगा तो हमारा लड़ाई दंगा पक्का होगी, और पक्का होगी तो स्टेबिलिटी क्या हो जाएगी, घर की कम हो जाएगी। और अगर पांच घर हैं उनमें धन समान रूप से बटा के सबको दो दो रुपए दे दिए, मतलब दो दो इलेक्ट्रॉन सब में सेम है, मतलब समान रूप से अगर है तो वहां से सममिति कैसी होती ज्यादा, तो वहां स्टेबिलिटी कैसी होती ज्यादा। तभी डी नाइन किसमें चेंज हो जाता था, कॉपर में डी टेन में। इसीलिए अर्धपूरित और पूर्णपूरित विन्यास कैसे होते हैं, हाईली स्टेबल होते हैं, ठीक है। एक्सचेंज एनर्जी का हमने डी फोर डी फाइव में बताया था, और अपन डी नाइन और डी टेन में भी रीजन बता सकते हैं, ठीक है।
तो आई होप आपको ये लेक्चर ठीक लगा होगा, क्योंकि ये मैंने इसीलिए बनाया है कि आपको ये कंफ्यूजन ना हो। जैसे आप देखेंगे कहीं डी फोर डी फाइव में चेंज हो रहा है, डी नाइन डी टेन में, तो आप इसको अच्छे से देखें और समझें। सीखने के उद्देश्य से ये लेक्चर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ही प्यार बनाए रखिए Ajay Academy पे, और आपका बहुत अच्छा सपोर्ट मिल रहा है। ऐसे ही पढ़ते रहिए और बिल्कुल रेगुलर पढ़ो, ठीक है। और जितना हो सके Ajay Academy को सपोर्ट करो, लाइक करो, कमेंट किया करो और लोगों को बताया करो, और अपना आपका जहाँ भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है वहाँ इसको शेयर किया करो, ठीक है। मिलते हैं अगले लेक्चर में, बाय बाय।